नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं chamet एप्लीकेशन के बारे में और आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि जो भी मेल होस्ट हैं क्या वो लाइव हो सकते हैं इस एप्लीकेशन से। दोस्त वैसे कहने को एप्लीकेशन ने दो तरीके दिए हुए हैं और आप लोगों के बहुत सारे comment भी आते हैं, ठीक है, कि सर हमें यहाँ पे लाइव होना है या फिर होस्टिंग करनी है, पैसे कमाने इस एप्लीकेशन से, तो क्या ये पॉसिबल है? तो दोस्त देखिए, मैं आप लोगों को ज़्यादातर मना ही करता हूँ कि आपको यहाँ पे होस्टिंग नहीं मिल सकती और इसके पीछे की सारी कहानी क्या है वो मैं सारा आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ में मैं आपको तरीके भी बताऊंगा जिससे आप लाइव हो सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को स्किप करके भागना मत, पहले सारी चीज़ों को आप समझ लो। जब ये एप्लीकेशन नया नया आया था तब वो लोग क्या करते थे कि कुछ इस तरह का इंटरफेस था कि यहाँ पे हम चाहे मेल की आईडी हो फीमेल की आईडी हो, हम अपनी एजेंसी में ऐड कर लेते थे। लेकिन इसका मतलब उस समय भी ऐसे ही था कि जो फीमेल की आईडी थी वहाँ पे ऑटोमेटिकली उनको लाइव का ऑप्शन मिल जाता था, जो मेल थे उनके आगे कॉल का ही ऑप्शन मिलता था, उनको यहाँ पे लाइव आने का ऑप्शन नहीं मिलता था। तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि उनको यहाँ पे होस्टिंग मिले या ना मिले, क्योंकि वो लाइव तो आ नहीं सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पे बात वही हो गई कि आ, मतलब उनको होस्टिंग लेने का कोई बेनिफिट ही नहीं होता था। फिर बाद में chamet ने अपना जो एप्लीकेशन था उसको थोड़ा सा अपडेट किया और अपडेट कर देने के बाद क्या हुआ कि एजेंसी में से जितने भी मेल आईडीज़ थे जिनको हमने ऐड कर लिया था, फिल्टर करके सारे मेल आईडीज़ को उन्होंने डिलीट कर दिया हमारे एजेंसी से। मतलब जो भी मेल आईडीज़ थे सबको उनको उन्होंने मतलब एकदम इंडिपेंडेंट कर दिया और उसके बाद से कुछ ऐसा मतलब सिस्टम कर दिया कि अब हम मेल आईडीज़ को ऐड ही नहीं कर सकते अपनी एजेंसी में। तो फिर इसीलिए होता है कि जब भी आप लोगों के comment आते हैं कि सर हमें आप ऐड करो, होस्टिंग दो, या फिर जो आप व्हाट्सएप व्हाट्सएप पे भी मैसेज करते हो, तो इन्हीं वजह से हम लोग ऐड नहीं कर पाते आप लोगों को, ठीक है। एक तो हम ऐड नहीं कर पाते, मतलब ऐड कर ही नहीं सकते तो आपको ऐड करेंगे कहाँ से, और अगर ऐड कर भी लेते तो आपको लाइव का ऑप्शन तो मिलेगा नहीं, ठीक है। तो उसका बेनिफिट क्या होगा, ये सारी चीज़ें हैं। तो फिर आप लोग ये बोलते हो कि सर यहाँ पे कुछ लड़के यहाँ पे लाइव बैठे हुए हैं, लाइव काम कर रहे हैं, तो उनका क्या सिस्टम है, वो लोग कैसे यहाँ पे लाइव बैठ जाते हैं। तो दोस्त अब मैं उसी तरीके को फॉलो कर यहाँ पे बताने वाला हूँ कि उसके दो तरीके हैं, कौन कौन से वो आप समझ लो और उसमें से जो आपको सूटेबल लगता है वो आप उसको कर सकते हो। यहाँ पे आपको जैसे ठीक लगता है आप वैसे कर सकते हो, फाइनल डिसीजन तो आप ही का होता है। लेकिन ये जानने से पहले थोड़ा सा आप ये एक बार जरूर सोच लेना कि आप मतलब कैसे हो या फिर क्या है। मतलब आप इतने अट्रैक्टिव हो कि जो फीमेल्स हैं वो खुद से रिचार्ज करा के पैसे ऐड करके और फिर वो आपको कॉल करें, ये आप सोच लो, ठीक है। क्योंकि अगर आपको लगता है ना कि जो फीमेल्स की आईडी होती है वो जितना मर्जी कॉल कर सकते हैं या लाइव हो सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। जो मेल आईडीज़ होती हैं उन्हीं में कॉल का ऑप्शन होता है और जो फीमेल आईडी होती है वहाँ पे लाइव का ही ऑप्शन होता है। फीमेल वाले किसी भी मेल को कॉल नहीं कर सकते जब तक वो रिचार्ज नहीं करवाते, और मेल वाले भी अगर किसी को कॉल करना चाहते हैं तो उनको तो रिचार्ज ही करवाना है, उनको तो लाइव का ऑप्शन भी नहीं मिलता।
तो ये सारा सिस्टम है, ये पहले आप सोच लेना। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दोनों तरीके के बारे में जो यहाँ पे हमें मिलता है लाइव होने के लिए मेल आईडीज़ को। तो पहला तो ये है कि आपको यहाँ पे टॉपअप करना पड़ेगा। टॉपअप कितना? लेवल थ्री तक। और लेवल थ्री कितने का है? एक लाख रुपए का। मतलब ये है कि आप हर हफ्ते एक लाख रुपए का यहाँ पे टॉपअप कर लो, एक लाख रुपए का रिचार्ज करवाओ, तो फिर वो आपको लाइव का ऑप्शन दे देंगे कि आप लाइव आके काम करो। और काम क्या करोगे? आपको लड़कियां कॉल करेंगी, ये तो बहुत ही ज़्यादा कम चांस है, ठीक है। तो आप यहाँ से कमाओगे क्या, उल्टा आप अपने पैसे सारे गवा के बैठ जाओगे। हाँ ये है कि अगर आपको लाइव का ऑप्शन मिल जाता है तो आप अगर ग्रुप में जाके यहाँ पे लाइव होते हो तो ग्रुप में होता है कि बहुत सारे मेंबर होते हैं वहाँ पे, लड़के लड़कियाँ मिक्स ही होती हैं ग्रुप में, तो वहाँ पे हो सकता है कि आपको कुछ ना कुछ अर्निंग हो जाए। लेकिन क्या इतनी अर्निंग होगी कि हफ्ते में आप एक लाख रुपये अपना सारा वहाँ से रिकवर ही कर लो? बहुत हैरानी की बात है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं, ये पहला तो तरीका ये है जो बहुत लिमिटेड लोग हैं जो एक लाख का रिचार्ज करवाएंगे उनको लेवल थ्री मिलेगा और फिर ही वो लोग यहाँ पे लाइव आ सकते हैं। जो दूसरा तरीका है वो थोड़ा सा पॉसिबल है और उसको अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो दूसरे तरीके में क्या होता है कि लोग एक नया मोबाइल नंबर लेते हैं या फिर एक ईमेल आईडी क्रिएट करते हैं और उससे उसके बाद उससे इस एप्लीकेशन में लॉगिन करते हैं और अपने जेंडर में यहाँ पे फीमेल सेलेक्ट कर लेते हैं। फीमेल सेलेक्ट करने से क्या होता है कि यहाँ पे उनको ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन का जो रूल है कि जो भी फीमेल्स है उनको लाइव का ऑप्शन मिलेगा, तो उनको लाइव का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे वो लाइव भी आ जाते हैं। एक बार जैसे आईडी क्रिएट हो गया, उसके बाद वो चाहें तो अपना जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो भी मेल का यूज़ कर लेते हैं, अपने खुद लाइव भी आके बैठे रहते हैं, ठीक है। तो इन्हीं लोगों को आप देख के हमें comment करते हो कि सर कई लड़के तो यहाँ पे लाइव आ रहे हैं, हम क्यों नहीं लाइव आ सकते हैं, ठीक है। उसका सिस्टम यही होता है, या पीछे का आप कह लो कि सारा साइंस यही होता है कि वो एक नया मोबाइल नंबर लेके यहाँ पे वो लोग आईडी क्रिएट किए होते हैं और जेंडर में फीमेल सेलेक्ट किए होते हैं। तो इस तरह से उनका आईडी तो क्रिएट हो गया, तो क्या वो लोग पैसे भी कमा लेंगे? इसके बहुत ज़्यादा कम चांस हैं, क्योंकि दो दोस्त देखिए क्या होता है कि जो भी मतलब chamet एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह का है या फिर जो भी डाटाबेस है इनका, ये लोग डेली बाय डेली रिकॉग्नाइज करते रहते हैं फेस को, ठीक है। जिस भी आईडी पे जो भी बंदा लाइव हो रहा है वो लोग देखते हैं कि ये जैसे मेल का आईडी है तो यहाँ पे मेल लाइव हो रहा है, या फीमेल की आईडी है तो यहाँ पे फीमेल लाइव हो रही है कि मेल लाइव हो रहा है। अगर उसमें कोई भी दिक्कत लगता है तो वो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन थोड़ा सा वो देखता है, ठीक है। उसके बाद वो देखेगा कि नहीं रेगुलर ही यहाँ पे कोई और मेंबर ही लाइव हो रहा है, तो फिर वो आईडी को बैन कर देगा, या फिर उसमें से वो क्या करेगा कि जो जेंडर आपने सेलेक्ट किया हुआ है फीमेल का, उसको ऑटोमेटिकली वो चेंज करके मेल कर देगा, ठीक है, क्योंकि उसको पता लग जाता है। दूसरी बात यह कि अगर आप यूज्ड ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर यूज़ करोगे तो उससे क्या होगा कि वो मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी आपने किसी ना किसी एप्लीकेशन से ही बनाया होगा।
मान लीजिए यहाँ पे फेसबुक की आईडी या गूगल की आईडी से ही आप लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने फेसबुक पे आईडी बनाया हुआ है, वहाँ पे आपने मेल लिखा है और उस आईडी से chamet पे आके आप फीमेल लिखते हो तो उसको वो एक से दो दिन में पकड़ लेगा कि नहीं ये बंदा यहाँ पे फ्रॉड कर रहा है और वहाँ पे चेंज कर, चेंज करके मेल कर देगा। तो फिर आपका लाइव बटन खत्म हो जाएगा और आपके लिए कॉल का बटन आ जाएगा, रिचार्ज करो कॉल करो, तो ये सिस्टम हो जाता है। तो घुमा फिरा के देखा जाए तो बहुत ज़्यादा कम चांस है जो लड़के होते हैं उनकी आईडी में यहाँ पे लाइव का ऑप्शन आए। और उसके बाद क्या होता है कि अगर मान लो मिनिमम टारगेट यहाँ पे एक लाख का है, एक लाख बीन्स आप करोगे तब आपको जाके पेमेंट मिलेगी। तो क्या होता है कि अगर आप फ्रॉड करके एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन आप फ्रॉड कर भी लोगे, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार, अगर आप निन्यानवे हज़ार तक भी अर्न, अर्न कर लेते हो जो बीन्स हैं, और उसके बाद एक दो बीन्स भी कम रह जाते हैं ना, और उसके बाद chamet को पता लग गया उसने मेल आपका कर दिया, जेंडर चेंज कर दिया, तो उसके बाद वही पैसे आप नहीं निकलवा पाओगे। तो फिर आप समझ लो कि क्या फ़ायदा यहाँ पे आपको live option लेके और लाइव आने का क्या फ़ायदा होगा, ये चीज़ आप खुद समझ लें। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ कि दोनों तरीके जो थे यहाँ पे लाइव होने का वो आपको समझ में आ गया होगा, और ये भी पता लग गया होगा कि जब भी आप लोग मैसेज करते हो तो हम लोग आप लोगों को होस्टिंग क्यों नहीं देते या फिर होस्टिंग में ऐड क्यों नहीं करते। दूसरी बात, आप लोग अगर फ्रॉड भी कर लेते हो तो वो भी कितना देर चलने वाला है ये भी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्त मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे इस चीज़ को लेके। फिर भी कुछ ना समझ में आए तो नीचे comment करके आप ज़रूर बताएं, उसका भी हम आपको आपके लिए वीडियो लाएंगे और वहाँ पे डिस्कस करेंगे अच्छे से। फिलहाल ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की वीडियोज़ आगे लेकर आने के लिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Good bye.